ये प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में आते हैं, तो वहां पर क्या है, ऑलरेडी उन्होंने बोला कि भाई हम तुम्हारे को दे देंगे डेटा स्ट्रक्चर्स जो ऑलरेडी बने हुए हैं, क्या तुम उनको यूज करके कोई जो रियल लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है, जो प्रॉब्लम चाहिए, जिसका सॉल्यूशन चाहिए, जिसके लिए सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, क्या वो सोच पाते हो? अगर आप जावा डेवलपर का इंटरव्यू देने जा रहे हो या java programming आती है और इंटरव्यू देने जा रहे हो, राइट, और आप वहां बोलते हो जावा आती है मुझे, और वहां पर अगर आपसे collection framework नहीं पूछा जाता, ऐसा हो नहीं सकता। मैंने जितने बार दिया है मुझसे पूछा गया है, मैंने जितनों को पढ़ाया है उनसे भी पूछा गया है। अगर आप बात करो डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम सीखने जा रहे हो बिना collection framework के, ठीक है, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि collection framework आपको आना बहुत जरूरी है अगर आप डीएसए के क्वेश्चन सॉल्व करते हो। चाहे फिर आप फैंग के इंटरव्यूज देख लेना या एमएनसी कंपनी के देख लेना, collection framework होता है। collection framework कुछ भी नहीं है, ये क्या मैंने सभी डेटा स्ट्रक्चर लिख रखे हैं? यस, collection framework खुद में ही डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम्स है। डीएसए framework का मतलब ही होता है रेडीमेड चीजें, और कलेक्शन का मतलब बहुत सारी चीजों को इकट्ठा किया गया है एक जगह, कलेक्शन, राइट। तो कलेक्शन है ये, it is the collection of whole data structures and algorithms which are mostly used and they are already inbuilt. एक इनबिल्ट लाइब्रेरी है जावा के अंदर, उसको नाम दिया गया है Java collection framework, समझे? Hey everyone, this is Shivam Sharma. कैसे हो सारे? आज की वीडियो में हम पढ़ रहे होंगे Java collection framework. जैसा कि आपको पता चल गया है, मैं आपको बता दूं इस कंप्लीट वन वीडियो के अंदर अगर आपको कुछ भी नहीं आता है collection framework का, एक सी भी नहीं पता है, मैं सब पढ़ा दूं आपको, ठीक है। अगर आपको कुछ आता है कंपटीशन के लिए, अगर पढ़ना चाहते हो, वहां पर इंटरव्यू में फोड़ना चाहते हो, ठीक है, और वो कॉन्फिडेंस नहीं है, कॉन्फिडेंस लाऊंगा मैं, कॉन्फिडेंस लाऊंगा, इस बात की गारंटी देता हूं, ठीक है। What is collection framework से लेकर पूरा जो रियल लाइफ में एग्जाम्पल जो हम यूज कर रहे होते हैं सॉफ्टवेयर्स के अंदर, ऊपर जो अगर हमारे को डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम्स के जहाँ पर फैंग जैसी कंपनियों में, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनियों में अगर आप अप्लाई करते हो, वहाँ पर क्वेश्चंस आते हैं, वहाँ पर collection framework यूज होता है। तो आपको collection framework पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए why we use collection framework. अगर मैं आपको ऐसे बोल दूं collection framework Java JD के जो 1.2 के वर्जन से सभी में आता है, ठीक है, उससे जितने भी ऊपर है उन सभी में Java collection framework है, उस हिस्ट्री का आप क्या करोगे? आपको पता करना है इंप्लीमेंटेशन, कोड, हायरार्की कैसे उसमें सब ये बने हुए हैं। कुछ यूट्यूबर्स ने ये गलत पढ़ा रखा है, आपको मैं बता दूं हायरार्की भी गलत बना रखी है, इसको एक घंटा लगाया बनाने में, ठीक है, क्योंकि क्रॉस वेरीफाई कर रहा था। अब इस मेहनत के लिए आप थोड़े पेशेंस के साथ स्पीड को थोड़ा चेंज कर लेना, अपने हिसाब से देख लेना, बट इस वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किए। इस बात की गारंटी देता हूं पूरा आ जाएगा आपको collection framework, क्यों यूज करते हैं, कितने टाइप्स का होता है, विद इंप्लीमेंटेशन दिखाऊंगा जो बता दिया मैंने आपको। सबसे पहले what is collection framework या why we use collection framework से पहले हम देखेंगे कि where we use, where we need, yes uses, ठीक है। तो मैं आपको दिखा दूं, देखो अगर मान के चलो आप कोई सॉफ्टवेयर बना रहे हो, ठीक है, आप सॉफ्टवेयर में क्या एक लिस्ट दे रखी है 500 बच्चों की, ठीक है, स्टूडेंट मैनेजमेंट का या एम्प्लॉय मैनेजमेंट का, जो भी मान लो, स्टूडेंट का बना रहा हो अभी 500 में से कुछ बच्चों की जो लिस्ट है उसमें से क्या है ट्वेल्थ के बच्चे हैं, ठीक है। अब हमने वो लिस्ट में से ट्वेल्थ में जो बच्चे हैं उनकी 95% से या 90% से और एक 95% से जिन जिन के बच्चों के ज़्यादा मार्क्स आए हैं उनकी दो लिस्ट बनानी है।
अब हमने क्या पढ़ा है अपना एक बेसिक एरे डेटा स्ट्रक्चर, वो क्या होता है, फिक्स साइज का होता है। अब मुझको यही नहीं पता कि 90% कितनों के आए, 95% कितने बच्चों के आए हैं, तो मैं कैसे बताऊं कि मेरा एरे जो भी मैं बनाऊंगा उसका पहले मेरे को साइज देना पड़ेगा, तो मुझे पता ही नहीं है कितने बच्चे हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं ऐसे चल के जो नया सॉफ्टवेयर बना रहा हूँ उसमें पूरी एक लिस्ट बना रहा हूँ, वो लिस्ट जब बाद में जाके मैं प्रिंट करवाऊंगा तो मैं कहाँ से प्रिंट करवाऊंगा, कितने साइज की होगी। लाइक मैंने माना कि भाई मान के चलो तीस बच, पचास बच्चों ने क्या किया है, पचास बच्चों के नाइन्टी परसेंट आ गए और बीस बच्चों के नाइन्टी फाइव परसेंट आए, ठीक है, नाइन्टी फाइव परसेंट आए। नो मैंने एरे बनाए हैं एक आ, मान के चलो पचास पचास का, है। अब पचास में एक में तो फिल हो जाएगा, अगर मान के चलो ये पचास ना आए होते, तीस बच्चे होते, तो बीस बच्चों का यहाँ वेस्ट हो गया, तीस बच्चों का यहाँ पर स्टोरेज वेस्ट हो गया। तो क्या हम वो वेस्ट करना चाहते हैं? नहीं। उसके लिए हम क्या करते हैं, डायनामिक एरेज को यूज़ करते हैं। वो क्या होती है हमारी एरे लिस्ट, लिंक लिस्ट भी यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो एरे लिस्ट यूज़ किया जाता है डायनामिक एरेज के लिए, वेक्टर यूज़ किया जाता है, समझ रहे हो, क्योंकि हमें नहीं पता क्या साइज है। ये ऑलरेडी क्या है, collection framework में जावा की इनबिल्ट जो लाइब्रेरी है उसके अंदर ऑलरेडी है। और अभी मैं आपको एक इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, वो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है, what is the collection and what is the collection framework. बच्चा दोनों में कंफ्यूज हो जाता है, दोनों एक जैसी चीजें बोलने लग जाता है, बहुत डिफरेंस है। ये बात हो गई हमारी जहां पर हम रियल लाइफ में यूज कर रहे होंगे। अब बात कर ले अगर हमारा इंटरव्यू चल रहा है, प्रोडक्ट बेस्ड जैसी कंपनियों में चल रहा है, या जहां पर डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम पूछा जा रहा है, या उसके क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हो आप LeetCode GFG पे, तो मैं आपको दो तीन क्वेश्चन के एग्जांपल से मिलवा देता हूँ। आपको एक एरे दे रखा है, ठीक है, इसमें वन टू फोर, ठीक है, फिर टेन, ऐसे वैल्यूज डली हुई हैं। अब वो आपसे बोल रहा है कि मेरे को सेकंड largest नंबर दो या थर्ड smallest नंबर दो, तो ये बोला जाता है क्वेश्चन है kth largest या kth smallest, ठीक है। ये क्वेश्चन, ये Famous क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। ये मैंने अपना करवा रखा है यूट्यूब पर, चैनल पर जाकर देख सकते हो सॉल्यूशन में। वहां पर मैंने एक चीज यूज करी है, क्या यूज करी है, प्रियोरिटी क्यू। प्रियोरिटी क्यू यहाँ पर दिख जाएगी आपको, ये collection framework में है। अब वहां जाकर आप प्रियोरिटी क्यू तो नहीं बना रहे होगे ना, वहां पर आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। एक और क्वेश्चन से समझते हैं, बहुत ही ये भी Famous क्वेश्चन है, Previous ग्रेटर या नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, ठीक है। अब जैसे ये टू हो गया तो टू से Previous कुछ ग्रेटर था कि नहीं, तो प्रिंट कर दो, तो टू से पहले वन तो नहीं है, ठीक है। फोर ले लो, फोर से पहले कोई Previous ग्रेटर एलिमेंट है नहीं है, इसमें Previous ग्रेटर एलिमेंट में, ठीक है, Previous ग्रेटर एलिमेंट, और इसी के टाइप के क्वेश्चन होते हैं नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, ठीक है, to the right to the left, ऐसे वाले क्वेश्चंस में हमारा स्टैक यूज हो रहा होता है। अब वहां जाकर आप स्टैक तो बनाने नहीं लग जाओगे, ऑलरेडी आपके पास स्टैक है collection framework के अंदर। वहां पर आपको क्या है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्वेश्चन क्या है, वो बोल रहा है कि भाई मेरे को Previous ग्रेटर एलिमेंट प्रिंट करवाने हैं, वो स्टैक से हो रहे हैं। अब वहां स्टैक नहीं बना रहा हूं, स्टैक को यूज करूंगा मैं।
ठीक है। तो इससे क्या हो जाता है, मेरी कोडिंग की स्पीड बढ़ जाएगी। और जो इंटरव्यूअर है उसको अगर स्टैक, अगर उसको पता है कि मैं डेटा स्ट्रक्चर बनवाने के लिए बंदे को, इंजीनियर को हायर कर रहा हूँ, ठीक है, तो उसके लिए वो डेटा स्ट्रक्चर्स को पूछेगा कि भाई स्टैक कैसे इंप्लीमेंट होता है, एरे के थ्रू होता है, लिंक लिस्ट के थ्रू होता है, कैसे होता है, लिख के दिखाओ, कितना ऑप्टिमाइज होता है कोड। लेकिन अगर उसको आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल चेक करनी है, उसके पास लिमिटेड टाइम है, तब वो क्या करेगा, ये वाले क्वेश्चंस देते हैं, ये प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में आते हैं। तो वहां पर क्या है, ऑलरेडी उन्होंने बोला कि भाई हम तुम्हारे को दे देंगे डेटा स्ट्रक्चर्स जो ऑलरेडी बने हुए हैं, क्या तुम उनको यूज करके कोई जो रियल लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है, जो प्रॉब्लम चाहिए, जिसका सॉल्यूशन चाहिए, जिसके लिए सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, क्या वो सोच पाते हो? तो उसके लिए collection framework, समझ रहे हो मेरी बात? Collection framework के बिना आप डीएसए सीख ही नहीं सकते, क्योंकि आप वहां पर स्टैक को तो यूज करोगे तो आपको इनबिल्ट स्टैक चाहिए, पता होना चाहिए, राइट। नाउ सेम अगर कोई बेसिक इंटरव्यू भी देने जा रहे हो वहां भी collection framework पूछ लिया जाता है, ठीक है। नाउ अगर बात करें हम एडवांटेजेस की, तो जो हमने पढ़ा वेयर वी यूज, वही इसकी एडवांटेजेस बन जाती हैं। हमारे को अगर डेटा स्ट्रक्चर को यूज करना है, स्टैक यूज करना है, तो मैं बनाने नहीं बैठूंगा, डायरेक्ट उसको लाइब्रेरी में इंपोर्ट करूंगा वहां पर अपने कोड के अंदर और यूज कर लूंगा, करेक्ट। तो उससे क्या हो जाएगी, मेरी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी, मेरी स्पीड बढ़ जाएगी और प्रोग्रामिंग एफर्ट्स रिड्यूस हो रहे हैं, ठीक है। और जो मेरे को डेटा स्ट्रक्चर या एल्गोरिथम्स मिल रही है, पूरा एरे सॉर्ट करना है, उसमें सॉर्टिंग जो कर रहा हूँ वो हाईली ऑप्टिमाइज मिल रही है, ऑलरेडी इंजीनियर्स ने बना रखी है। हो सकता है मैं कोई बेस केस छोड़ दूं, बट वो तो नहीं छोड़ेंगे। तो आपको स्पीड भी मिल रही है, आपको ऑप्टिमाइज कोड भी मिल रहा है, ठीक है, और क्या चाहिए। Now these are the advantages of the collection framework. अब बात करें जो बेसिक, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन होता है जो पूछ लिया जाता है बहुत ही मोस्टली, ठीक है, फ्रीक्वेंटली पूछ लिया जाता है और बच्चों को नहीं पता होता यार, क्योंकि वो जिस बंदे ने उसको पढ़ाया होता है ना, उन्होंने वो चीज़ क्लियर ही नहीं की होती है। क्योंकि collection framework से अगर बात करें, कोई आपसे पूछता है व्हाट इज द कलेक्शन, तो आपको क्रॉस क्वेश्चन होना चाहिए या फिर आपके तीनों आंसर होने चाहिए, जो भी प्रॉपर आंसर है। नाउ अगर आपसे कोई पूछता है collection framework, इंटरव्यू में पूछ लेता है collection framework क्या है, तो आप बोल सकते हो it is the collection of the classes, interfaces, algorithms, है ना। बट अगर वो पूछता है what is the collection, this is the tricky question, okay, what is the collection, तो अब बोलो collection framework का आधा कलेक्शन रहा, नहीं, ध्यान से यहाँ पर देखो ग्राफ में एक ये भी कलेक्शन नाम की चीज है, यस मैं इस कलेक्शन की बात कर रहा हूँ। जब ये कलेक्शन अगर वो सिंपल पूछ लेता है व्हाट इज द कलेक्शन, तो यहाँ पर आप गड़बड़ हो जाता है, क्योंकि कलेक्शन एक इंटरफेस भी प्रेजेंट है, कलेक्शन एक क्लास भी प्रेजेंट है जावा में, और collection framework भी होता है, तीन चीजें होती है, ठीक है, सेम नाम से। नो तो अगर वो पूछता है तो आपको इंटरव्यू में पूछना है cross questioning, are you asking a collection framework और collection simple. If you are asking a collection then it is also a class and interface present in the Java library. और जावा लाइब्रेरी कौन सी है? The collection framework.
ओके, इस वीडियो के अंदर हम बहुत सारे इंटरफेसेस, बहुत सारी क्लासेस पढ़ने वाले। मैं आपको बता दूं, सिर्फ इतना ही नहीं होता कलेक्शन इंटरफेस, एक मैप इंटरफेस भी होता है। इसको अलग रखा गया है, इसको अलग रखा गया है, क्योंकि आपकी दो टाइप की वैल्यू स्टोर होती हैं। अगर कभी भी आपने नोटिस किया हो, एक होती है सिंगल वैल्यू और एक होती है डबल वैल्यूज, ग्रुप वैल्यूज। जब ग्रुप वैल्यूज, जैसे किसी बच्चे का डेटा स्टोर करना है, ठीक है, तो उसका एक रोल नंबर है, उसका नाम है, उसका सरनेम है, उसके फादर का नाम है, उसके मार्क्स कितने आए, कितनी परसेंटेज बन रही है, कौन सी क्लास में, सब कुछ, ये ग्रुप ऑफ डाटा है, ठीक है। और एक सिंपल की बात करें कि मेरे को पूरी क्लास में कितने बच्चे हैं, सबके रोल नंबर वाइज लिस्ट बना के दे दो, ठीक है, या list roll number with name दे दो, तो टू डी लिस्ट बन जाएगी, यानी टू डी एरे बना सकते हो, टू डी लिस्ट बना सकते हो। बट ग्रुप में बात करें तो वहाँ पर आपको मैप बनाना पड़ता है, जहाँ पे की वैल्यू वाला हिसाब होता है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे जो डेटा स्ट्रक्चर्स हैं वो दो तरीके में डिवाइड है, एक जहाँ पर हमारी सिंगल वैल्यूज स्टोर हो रही होती हैं और एक जो ग्रुप वैल्यू स्टोर हो रही होती है। तो सबसे पहले हम इन दोनों को पढ़ेंगे, ठीक है, the collection interface and the map interface, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछता है collection framework में, तो ज़्यादातर आप ये दोनों चीज़ें बोली जा सकती हैं, ठीक है। यहीं से उसका स्टार्ट होता है, क्योंकि 80% तो यही है, ठीक है। बाकी 20% में आपकी एरेज क्लास हो गई, कलेक्शन क्लास हो गई, इटरेटर क्लास हो गई, सॉरी इंटरफेस हो गया, और कलेक्शन इंटरफेस तो है ही ये, ठीक है, कंपैरेटर होता है, तो ये सारी भी चीज़ें आ जाती हैं। तो अगर फुल देखोगे तो डेफिनेशन और बड़ी बना लो, कोई दिक्कत नहीं है, जितना पढ़ो उतना collection framework में बना दो, डाल दो, क्योंकि collection framework क्या है, ये हमारे को एक लाइब्रेरी है और उस लाइब्रेरी में बहुत सारी हमारे को रेडीमेड चीज़ें मिल रही हैं। और ये डायग्राम यूट्यूबरों ने बहुतों ने गलत पढ़ा है, ठीक है, और या फिर छोड़ दिया है, जो भी आप देखोगे ये डायग्राम भी सही नहीं है कई जगह। तो मैं आपको बता दूं, कलेक्शन इंटरफेस से भी ऊपर एक और इंटरफेस होता है, दैट इज इटरेबल। तो आपसे पूछा जाए the root the root interface of the collection framework is, तो आपका होना चाहिए इटरेबल। इटरेबल जो होता है वो सभी में एक यूनिवर्सल आपको मेथड प्रोवाइड करता है, दैट इज इटरेटर फंक्शनलिटी होती है, जिससे क्या करते हैं हम सारी वैल्यू में सारे collections के अंदर इन, आ, क्या कर सकते हैं, इटरेट कर सकते हैं वन बाय वन वैल्यूज में। ओके, देन कलेक्शन, कलेक्शन क्या करता है, अब मैं आपको बता दूं, देखो ब्लू में लिखा गया है ब्लूप्रिंट होते हैं, जो इंटरफेस होती हैं वो ब्लूप्रिंट होते हैं, ठीक है। तो मैंने ब्लू कलर से भी बनाया है, क्लासेस मैंने व्हाइट कलर से बनाई है। इंप्लीमेंट यानी कि उनको इंप्लीमेंट किया जा रहा है, किसी ब्लूप्रिंट को अगर किसी इंजीनियर को दिया जाए, ठीक है, तो कोई इंजीनियर सॉरी कोई इंजीनियर ब्लूप्रिंट बना के देता है कि ये घर ऐसे ऐसे बनेगा, उसको ठेकेदार लेके जाता है, मिस्त्रियों से बनवाता है, इंप्लीमेंट करवाया जाता है। या कोई और अगर किसी ब्लूप्रिंट को कोई और, ठीक है, इंजीनियर उसको और बड़ा अच्छा बनाता है तो उसको में कोई और फीचर ऐड कर देता है, लाइक तो कुछ फीचर्स ऐड कर दिया, कोई रूम ऐड कर दिया, कभी साइज घटा दिया बढ़ा दिया, तो उसको क्या एक्सटेंड फीचर्स होते हैं, तो उनको एक्सटेंड किया जाता है। तो मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ सॉलिड लाइन से और इंप्लीमेंट कर रहा हूँ डॉटेड लाइन से। नाउ अगर आप देखोगे हमेशा एक शॉर्टकट बता देता हूँ, जब भी अगर आपका इंटरफेस इंटरफेस हो रहा हो या क्लास क्लास हो रहा हो, ब्लू ब्लू या वाइट वाइट, तो एक सॉलिड लाइन आएगी, उसमें क्या हो रहा होगा, वो एक्सटेंड कर रहे होंगे फीचर्स को, फीचर्स को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। बट अगर आपकी ब्लू से वाइट में कुछ कन्वर्ट हो रहा है या कुछ हो रहा है तो वहां पर आप देखोगे dotted line, that is this one implement, क्योंकि ब्लूप्रिंट को इंप्लीमेंट किया जा रहा है क्लास के अंदर। इंटरफेस में सिर्फ डिक्लेरेशन अवेलेबल होता है और इंप्लीमेंटेशन अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है। एक्चुअल में सिर्फ नेम जो फंक्शन का होता है वो गिवन होता है मेथड का, और कुछ नहीं होता उसके अंदर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, ये वीडियो सबके लिए होने वाली है जिसको कुछ भी नहीं आता है और जिनको आता है उनके लिए रिवीजन, क्योंकि इस वीडियो को देखने से पहले आपको बहुत सी चीज़ें आनी चाहिए। वो कौन सी कौन सी है, तो अगर आप collection framework पढ़ना चाहते हो तो आपको ये सारी चीज़ें कुछ कुछ पता होनी चाहिए, ठीक है। नीचे की हटा सकते हो फिलहाल, ये वाली काट दो, बट इससे पहले अगर आपको पता होना चाहिए पैकेज क्या होता है, इंटरफेसेस क्या होते हैं, क्लासेस क्या होती है, रैपर क्लास क्या होती है, generics क्या होती है, ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें। तो अभी मैं आपको ये उसका बेस बना रहा हूँ, ठीक है, फिर ये सब कोड करके दिखाऊंगा, डोंट वरी। नो, तो पैकेज क्या हो गया, पैकेज भाई ऑलरेडी जो लाइब्रेरी बनी हुई रखी है उसको इंपोर्ट किया जाता है इंपोर्ट कीवर्ड के साथ, ठीक है, ये याद रखना। इंपोर्ट फिर Java डॉट यूटिल, ये इन सभी में आपका स्टोर मिल जाएगा, ओके, सारी जो आपको इसी में मिलेंगी। ये हो गया हमारा पैकेज, ऐसे इंपोर्ट होता है। क्रिएट करना सीखना चाहते हो तो मैंने ऑलरेडी एक अपनी प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर जाके देख सकते हो, ठीक है, पूरा पैकेज कैसे क्रिएट होता है वो सब भी बताया, ऊप्स की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। नो इंपोर्ट हो गया। अगर आपको क्या पढ़ना था, इंटरफेस, इंटरफेस में क्या है, इंटरफेस कीवर्ड यूज करते हैं हम, सिंपल। और इंटरफेस क्या है, जो हमारे को नाम रखना है उस इंटरफेस का नाम रख सकते हैं, तो सेम ऑलरेडी बने हुए भी है तो उनको भी यूज करना है तो उनको इंपोर्ट किया जाता है और उनका सिर्फ, लेकिन एक चीज याद रखना, इंटरफेस के ऑब्जेक्ट नहीं बनते हैं, इंटरफेस के ऑब्जेक्ट नहीं बनते हैं, ओके। ऑब्जेक्ट सिर्फ क्लासेस के बनते हैं, ऑब्जेक्ट सिर्फ क्लासेस के बनते हैं। ये बहुत मेन पॉइंट है, अभी बहुत ज्यादा बार ये यूज होने वाला है। तो क्लास के लिए क्लास कीवर्ड यूज होता है, इंटरफेस के लिए इंटरफेस यूज होता है। क्लास में इंटरफेस में सिर्फ हमारे को क्या होती है, एक नाम सिर्फ गिवन होता है, डिक्लेरेशन गिवन होती है, इंप्लीमेंटेशन या डेफिनेशन गिवन नहीं होती है किसी भी मेथड की, ठीक है। तो वो सब काम हमारा हो रहा होता है क्लास के अंदर। क्लास हमेशा इंप्लीमेंट कर रहा होता है एक इंटरफेस को, क्योंकि इंटरफेस हमारा ब्लूप्रिंट है और क्लास उन सभी चीजों को इंप्लीमेंट करता है। और ऑब्जेक्ट के, क्योंकि ऑब्जेक्ट क्या है एक्चुअल में, क्लास क्या होती है हमारी, एक लॉजिकल एंटिटी है और फिजिकल एंटिटी हमारी ऑब्जेक्ट है। क्लास लाइक कैटेगरी है, class is like a category. Class जैसे कार हो गई, कार हमने कभी देखी नहीं है, कार नहीं देखी है हमने, उसकी आ, क्या देखे हैं, ऑब्जेक्ट्स देखे हैं, BMW, Audi, Fortuner, ठीक है, Scorpio, Thar, these are the object which comes in the category of the car, okay. तो रियल लाइफ में क्या होते हैं, ऑब्जेक्ट्स होते हैं, तो वो हम ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट किया जाता है। फिर रैपर क्लास की बात करें तो रैपर क्लास क्या होती है, एक्चुअल में जो हमारे जो Java है वो fully object oriented programming language नहीं है, वो हमारी क्या है 99%, एक परसेंट रह जाती है, वो है हमारे प्रिमिटिव डेटा टाइप्स की वजह से, इंट, फ्लोट, डबल, कैर, ठीक है, इन जैसों की वजह से ये बहुत ही गंदे लोग हैं, तो इन प्राणियों को बदला गया है, इनके नाम से खुद में एक क्लास बनाई गई है इंटीजर, ठीक है। तो ये मान लो अगर इंट के ये फीचर्स हैं तो इसको रैप कर दिया गया है एक बड़ी सी इंटीजर क्लास के अंदर। वो क्या होता है एक्चुअल में, अब इंटीजर क्लास बन गई तो अब डाटा किसमें स्टोर होगा, ये डाटा स्टोर करेंगे ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट्स में, ठीक है। तो जब भी आप कुछ भी अगर collection framework में कोई भी क्लास यूज करोगे, कोई भी आ, किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओ, किसी भी डेटा स्ट्रक्चर को यूज करने वाले हो, तो उसमें हमेशा आपको एक ये डाल रहे होगे रैपर क्लास। वो रैपर क्लास कहाँ पर डल रही होगी, generics में, ठीक है। तो अभी मैं आपको, आप एक डेटा स्ट्रक्चर बनाते हो, फॉर एग्जांपल मैं बना रहा हूँ कलेक्शन, ऐसे करा, ठीक है, कलेक्शन या लिस्ट बना रहे हो, ठीक है, लिस्ट, ओके। तो इसके बाद ये एरोज आते हैं, ओके, एरोज। Now इन एरोज में, अच्छा इनको क्या बोला जाता है, greater than less than equal to वाले एरोज, ठीक है। इन एरोज में कुछ डालते हैं, वो होती है, उसको बोलते हैं हम क्या, रैपर क्लास। वो यहाँ पर रैपर क्लास होती है और इसको पूरे टर्म को बोल दिया जाता है जेनेरिक। ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, देखो नाम से ही समझो, generics बोले तो जनरलाइज, जनरलाइज का मतलब क्या हो जाता है, एक सिर्फ उसी के लिए स्पेशलाइज कर दिया है, स्पेसिफिक कर दिया है, ठीक है। अब मैं उसमें सिर्फ इंटीजर वैल्यू स्टोर कर सकता हूं या स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू स्टोर कर सकता हूं, ये सब चीजें, ठीक है। क्योंकि अगर मान के चलो मैंने कोई लिस्ट बना दिया, मैंने नहीं उसमें डिक्लेयर किया, स्पेसिफाई नहीं किया है, तो उसमें हो सकता है कोई इंटीजर वैल्यू स्टोर कर दे, कोई रोल नंबर ऐड कर दे, कोई नाम कर दे, तो गड़बड़ हो जाएगी ना। तो उसके लिए स्पेसिफाई करना पड़ता है, यानी कि generics को यूज किया करना पड़ेगा उसमें, ठीक है। अब ये सारी चीजें तुम्हारी रिवीजन रिकॉल हो गई, अगर आपको पता है तो you are ready to go to learn the collections, okay. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे अपनी लिस्ट, ठीक है। और आपको दिख रहा है जो लिस्ट कलेक्शन है वो हमारी कलेक्शन इंटरफेस के अंदर आ रही है, ठीक है, जो किसको एक्सटेंड कर रही है, extend, solid line is for extend. तो list is extending collection. Now collection is already interface, same list is also interface, क्योंकि हमें ये ब्लू लाइन से सारे मैंने मार्क कर रखे हैं, ब्लू वाले क्या interfaces. तो लिस्ट भी एक ब्लूप्रिंट है। अब लिस्ट क्या होती है, जो सभी वैल्यूज को ऑर्डर्ड collections के अंदर स्टोर करती हैं। अब ये ऑर्डर्ड collections मतलब देखो उसको जैसे हमें पता है एरे में कुछ भी वैल्यू हम स्टोर करते हैं तो हमें क्या पता होता है कि भाई हम यहाँ पर स्टोर कर रहे हैं कुछ वैल्यू वन, तो वन के बाद जो मैं वैल्यू स्टोर करने वाला हूँ टू, और टू के बाद जो मैं थ्री करने वाला हूँ, तो जब भी मैं वापस आऊंगा या प्रिंट करूंगा तो मेरे को वन के बाद टू मिलेगा, टू के बाद थ्री मिलेगा। बट ये चीजें सिर्फ हमारी ऑर्डर्ड collections में होती है। जो ऑर्डर्ड कलेक्शन किसमें आती है, लिस्ट की कैटेगरी में, करेक्ट। Now अब array list, link list, vector ये और स्टैक, ये तीनों ही इस प्रॉपर्टी को क्या कर रहे होते हैं, इनहेरिट कर रहे हैं, ठीक है, इंप्लीमेंट कर रहे हैं using a list interface. Now कुछ बच्चों ने यूट्यूब पर गलत पढ़ा दिया है कि स्टैक इंप्लीमेंट करता है लिस्ट को, नहीं। अगर किसी का यहाँ पर ग्राफ ऐसा कुछ दिख जाए, हायरार्की ऐसी बनी कि ये लिस्ट पे जा रहा है सीधा, तो वो समझ जाना गलत है, ठीक है, वैसा नहीं है, क्योंकि स्टैक इनडायरेक्टली करता है इंप्लीमेंट किसको, अपनी लिस्ट कलेक्शन को, बिकॉज ये वेक्टर को डायरेक्टली एक्सटेंड कर रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है, वेक्टर को डायरेक्टली, और वेक्टर क्या है, हमारी एक क्लास है, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैं आपको बना के दिखाता हूं, और मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं, अभी नोट कर लो, लिस्ट जो होती है वो हमारी ऑर्डर्ड कलेक्शन होती है, और उसके बाद ये क्या करती है, जो वैल्यूज होती हैं वो डुप्लीकेट वैल्यूज को भी होल्ड करने की या उसमें इंसर्ट करने की कैपेसिटी रखती है, ठीक है। ये सेट से बहुत ही डिफरेंट होता है। अभी हम करके देखेंगे इंप्लीमेंट, तब हमारे को सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। हम सबसे पहले बनाएंगे लिस्ट का ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब क्या आप मुझे लिस्ट का ऑब्जेक्ट बना सकते हो? मैंने जैसा कि आपको बताया था इंटरफेस का ऑब्जेक्ट नहीं बनता है, ठीक है। और यहां पर क्या देख, देख सकते हो, एन ऑर्डर्ड कलेक्शन, तो ऑर्डर्ड कलेक्शन से भी अभी समझ जाएंगे, बिल्कुल प्रूफ हो जाएगा। कोड दूध का दूध पानी का पानी कर देता है, ठीक है। तो लिस्ट, लिस्ट का ऑब्जेक्ट बना रहा हूं मैं, देखते जाओ, देखो ऐसे बना रहे हैं। अच्छा, जब भी अभी मेरा ये एरर नहीं देगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर इंपोर्ट कर रखा है ऊपर java dot util dot list और java dot util dot array list, इसलिए अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो ये मेरे को यहाँ रेड मार्क कर देगा, दिस इज द एरर। क्योंकि जब भी हम किसी क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं या कोई लाइब्रेरी यूज कर रहे हैं, कोई क्लास यूज कर रहे हैं, तो उसके पैकेज को इंपोर्ट करना जरूरी है, और पैकेज को इंपोर्ट करते हैं इंपोर्ट कीवर्ड के साथ, ठीक है, और जिसके अंदर वो है, है नाउ। तो हमेशा जितने भी तुम्हारे को कलेक्शन दिखेंगे वो java डॉट यूटिल डॉट के बाद जो भी तुम क्लास या जो भी तुम इंटरफेस वहां पर इंपोर्ट करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है। ओके, अभी तुम देखो, जब आ, मैंने क्या बोला था, इंटरफेस का कभी ऑब्जेक्ट नहीं बनता, मैंने यहाँ ऑब्जेक्ट कैसे बना दिया, क्या मुझे कोई बता सकता है कमेंट सेक्शन में कि मैंने इंटरफेस का ऑब्जेक्ट कैसे बनाया? अगर किसी ने मेरी प्लेलिस्ट देखी होगी ना ऊप्स की, उसको पता होगा, ठीक है। तो देखो अब मैंने लिस्ट बना दिया, लिस्ट में कुछ ऐड भी कर सकता हूँ, यस। तो लिस्ट के बाद बहुत सारे फंक्शंस हैं, जैसा कि आप देख सकते हो, add, add all, add index की इंडेक्स बोलोगे उस इंडेक्स पे भी जा सकते हैं। एरे में ऐसा तो नहीं था, ठीक है। अगर मेरे को सेकंड पोजीशन पे स्टोर करवानी थी वैल्यू तो सब पीछे वाली वैल्यू को हटाना पड़ रहा था, बट इसमें ऐसा है नहीं। देखो लिस्ट डॉट, ये मैं पहले से ही एरे लिस्ट में पढ़ा चुका हूँ, अगर जिन्होंने मेरी वो भी देखी होगी वैल्यू, सॉरी वीडियो। नाउ अब मैं कर रहा हूँ टेन, ठीक है, ये सेव हो गया। अब मेरे को प्रिंट करना है तो सिंपल हम प्रिंट करवा लेंगे। ओके लिस्ट, अच्छा किसने बता दिया है कि मैंने ये ऑब्जेक्ट, अब इसको रन करके एक बार देखते हैं, ठीक है। आउटपुट आ रहा है।
Now ten twenty thirty सब सही है, जिस ऑर्डर में मैंने स्टोर किया है उसी ऑर्डर में आया है, बट ये सेट में बदल जाएगा, वहां पर ऑर्डर्ड कलेक्शन नहीं रहेगा, ये याद रखना। अभी जब हम करेंगे तब पता चलेगा आपको। अब मुझको इस ट्वेंटी के बाद में ट्वेंटी फाइव ऐड करना है, तो मैं कैसे ऐड कर सकता हूँ? इसके बाद लिखूंगा, ठीक है, बट मैं बाद में कर रहा हूँ, मान के चलो थर्टी के बाद कर रहा हूँ। अब मुझे ट्वेंटी से के बाद स्टोर करना है, ठीक है, ऐड करवाना है, तो करूंगा लिस्ट डॉट ऐड। ट्वेंटी किस पोजीशन पे मेरी फर्स्ट पोजीशन पे, जीरो वन टू, ऐसे जैसे एरे स्टोर होता है वैसे ही एरे लिस्ट भी स्टोर करती है वैल्यूज को, जो लोकेशन होती है उसके index wise. No list dot add, इसमें अब इंडेक्स और ऑब्जेक्ट, ये वाला मेथड दिख रहा है आपको। इसमें पहले आप इंडेक्स डाल दो फिर ऑब्जेक्ट डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। इंडेक्स जैसे मैं डाल रहा हूँ, इसको सेकंड पोजीशन पे डालना चाहते हैं, सेकंड कॉमा कोई वैल्यू डालनी है आपको, ठीक है, हम डाल रहे थे ट्वेंटी फाइव। देखो सेव कर रहा हूं, अब दोबारा से इसको रन करता हूं, देखते हैं आउटपुट क्या आएगा। सी टेन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थर्टी, ठीक है, जबकि मैंने ये थर्टी के बाद ऐड किया था, पहले हो गया क्योंकि उस इंडेक्स पे प्रॉपर मैं कर सकता हूं। तो ये बहुत सारी फंक्शनैलिटी है हमारी एरे लिस्ट के अंदर। बट यहाँ पर एक चीज़ और है, मैं जैसे ऐड कर दूं लिस्ट डॉट ऐड और इसमें मैं कोई आके सेव कर दे अपना नाम शिवम, ठीक है, ये हमने सेव कर दिया। अब अगर मैं इसको रन कर दूं तो बताओ आउटपुट क्या आएगा। देखो टेन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थर्टी शिवम। अब ये क्या हो गई लिस्ट, लिस्ट के अंदर ये अभी कोई प्रॉब्लम नहीं दे रहा स्टोरिंग के टाइम पे। जब हम वैल्यूज फैच कर रहे होंगे, वेब Development जब पूरा एक वेब प्रोजेक्ट बना रहे हैं या कुछ काम कर रहे हैं जहाँ पर जहाँ हमारे को सिर्फ इंटीजर वैल्यू चाहिए जो लिस्ट में से, या कोई स्ट्रिंग वैल्यू चाहिए, वहाँ स्पेसिफिक वैल्यूज होती हैं, उस पर फिर काम हो रहा होता है, कोई ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा होता है। अब मान के चलो मैं <laughs> प्लस ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा था कुछ वैल्यूज़ का, ठीक है, वहाँ पर ये अचानक से स्ट्रिंग वैल्यू आ जाती है लिस्ट में, क्योंकि लिस्ट में कैसी वैल्यू पड़ी है हमें नहीं पता, हमने इंटीजर वैल्यू मान ली, स्ट्रिंग आ जाएगी तो कंकैटिनेट हो जाएगी ऐड होने के बजाय। यस, अभी लिस्ट को स्पेसिफाई करना बहुत ज़रूरी है। अब जो चीज़ मैंने आपको बताई थी रैपर क्लासेस generics, उसका काम यहाँ आ जाता है। तो यहाँ पर लगते हैं एरो ब्रैकेट्स, एरो ब्रैकेट्स लगा दोगे दोनों साइड, बस तुम्हारा काम बन जाएगा। इससे क्या हो गए, अब इसके अंदर ये तुम्हारे generics को बनाने की प्रक्रिया पहले शुरू हो चुकी है, पहला स्टेप है। इस एरो ब्रैकेट के अंदर जो भी आप स्पेसिफाई करोगे, जो भी क्लास लिखोगे, रैपर क्लास, रैपर क्लास कौन सी होती है, जो भी प्रिमिटिव डेटा टाइप्स की जो भी क्लासेस हैं, जितने भी प्रिमिटिव डेटा टाइप्स हैं उन सभी की क्लासेस बनी हुई हैं, उन सभी को रैपर क्लास बोला जाता है, ठीक है। तो इंट हो गया, फ्लोट हो गया, डबल हो गया, कैर हो गया, ठीक है, सभी की है। नो, अभी मेरे को जैसे इंटीजर चाहिए तो इंटीजर लिख दूंगा, बस सेव कर दूंगा इस कोड को। और यहाँ पर भी लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ अगर यहाँ पर छोड़ भी दोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा जूम करते हैं कोड को। नाउ अब इसके बाद इस कोड को जरा रन सेव करके रन करके देखते हैं, ठीक है। तो आउटपुट क्या आ रहा है, ओके कहीं हमने कुछ गड़बड़ करी है, यस वन पर ये एक्स्ट्रा आ गया था। नाउ इसको दोबारा से एग्जीक्यूट करते हैं। सी इसने क्या दे दिया, शिवम के वहां पर ये एरर दे रहा है, क्या कह रहा है, string can not be converted to integer. Yes now our list is specified, तो हमने उसको जनरलाइज कर दिया है, these are the generics, okay, जो मैंने यहां पर लगा दिए लिस्ट इंटीजर में। अगर मैं यहां भी लिख देता तब भी कोई दिक्कत थी नहीं, ठीक है, नहीं भी करूंगा तब भी। अब ये नया वर्जन है तो और सपोर्ट कर रहा है, वरना पहले तो हमारा यहाँ भी लिखते थे इंटीजर, ठीक है। तो ये हमने क्या कर दिया, हमारी जो एरे लिस्ट है उसको जनरलाइज कर दिया, उसको स्पेसिफाई कर दिया कि सिर्फ भाई तुम इंटीजर वैल्यू स्टोर करो, क्योंकि जब आउटपुट में दे रहे होगे तब गड़बड़ हो जाएगी, स्टोरिंग के टाइम पे तो कोई दिक्कत नहीं है। नाउ ये चीज तुम समझ गए। अच्छा अब ये बताया किसी ने मेरे को कमेंट सेक्शन में कि मैं इंटरफेस का ऑब्जेक्ट कैसे बना पा रहा हूं। देखो यार, इंटरफेस का कभी ऑब्जेक्ट नहीं बनता, लेकिन जो क्लास मैंने यहां पर देखो ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्टर किसका कॉल हो रहा था, एरे लिस्ट का। एरे लिस्ट क्या है, क्लास है, मैंने जो हायरार्की में दिखाई, array list is the class which is implementing the interface that is the list interface. तो यहां पर आप लिस्ट इंटरफेस रख सकते हो। अब जो ये ऑब्जेक्ट बना है वो एक्चुअल में प्रॉपर्टी इनहेरिट किसकी कर रहा है, एरे लिस्ट की, ठीक है, और लिस्ट की भी नो, क्यों लिस्ट के सारे फीचर्स उसके अंदर हैं, ठीक है। तो ऐसे भी आप ऑब्जेक्ट बना सकते हो, लेकिन इसमें क्या है मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, आगे चल के जैसे स्टैक बनाता हूं तब आपको वो चीज दिखेगी, ठीक है। तो हमेशा यहां भी जब भी आप लिस्ट लिख रहे हो इंटरफेस, तो डायरेक्ट इंटरफेस ना लिखते हुए हमें एरे लिस्ट लिखना चाहिए, ठीक है, एरे लिस्ट, ओके। कोई फर्क नहीं है अगर आप देखोगे, लेकिन फर्क मैं बताऊंगा आगे चल के बड़ा इंपैक्ट डाल सकते। अभी देखोगे आपको ये मेथड दिखेंगे जो एरे लिस्ट के खुद के भी मेथड्स हो सकते हैं उसकी क्लास के अंदर, और लिस्ट में जितने मेथड थे वो भी दिख रहे थे उस टाइम, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कितने फॉर ईच लूप दिख रहा है, इक्वल्स दिख रहा है, क्लोन दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है, एड ऑल दिख रहा है, गेट दिख रहा है, ठीक है। ये सारी चीजें हैं हमारी एरे लिस्ट के अंदर। अगर इसको करते हैं हम लिस्ट में तो देखते हैं कोई डिफरेंस थे, कितने ऑब्जेक्ट आते, सॉरी कितने मेथड आते, ये देखते हैं हम। List dot add, add all, add index, add all, clear, contains, contains all, ये सभी हमारे को आ रहे हैं। हो सकता है और भी ज़्यादा है, नीचे भी हैं, ठीक है, रिमूव ऑल, साइज। बट फिर भी मैंने आपको क्या बोला, जब भी हमेशा एरे लिस्ट बना रहे हो तो उधर भी एरे लिस्ट होना चाहिए, ठीक है। This is the good practice for the code, ठीक है। नाउ अभी ये स्टैक में समझ जाओगे आप बिल्कुल आसानी से, या आगे जो डेटा स्ट्रक्चर में पढ़ाने वाला हूँ वो। नाउ अभी आप क्या समझ गए, स्पेसिफाई कैसे करते हैं, ठीक है, रैपर क्लासेस कहाँ लिखते हैं और ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं, ठीक है। आप ऑब्जेक्ट वैसे भी बना सकते हो इंटरफेस रख के और अपना क्लास से भी, ठीक है। अभी बात करते हैं लिंक लिस्ट। लिंक लिस्ट भी बिल्कुल सिमिलर किसकी तरह होता है, एरे लिस्ट की तरह होता है, बट इसमें क्या है, एरे लिस्ट से क्या समझ रहे हैं, जो बिहाइंड द सीन जो वैल्यूज को स्टोर किया जा रहा है वो एरेज में किया जा रहा है। और लिंक लिस्ट से क्या समझते हैं, जैसे हमारी लिंकिंग वैल्यूज होती हैं, लिंकिंग कैसे होती है वैल्यूज मुझे बताओ जल्दी से। हमारी कुछ इस प्रकार होती हैं, वन है जो नोड है हमारी, फिर ये कहीं टू से है, फिर टू के पास एड्रेस है थ्री का, ये वे होता हमारा लिंक लिस्ट का, ठीक है। तो सेम इसी प्रकार हमारी यहाँ पर लिंक लिस्ट भी काम कर रही होती है, ठीक है। और ये लिंक लिस्ट हमारी इसमें भी है, लिस्ट में भी है और ये क्यू में भी है, क्योंकि अभी आपको दिखाऊंगा जब क्यू में होते हैं तो वहाँ प्रियोरिटी सेट होती है, बट डाटा हमारा वही ऑर्डर्ड कलेक्शन में ही स्टोर हो रहा होता है। तो लिस्ट डॉट यहाँ पर क्या करेंगे हम, लिंक लिस्ट, ठीक है, लिस्ट लिस्ट इंटीजर, ठीक है। अभी इंटीजर टाइप की मैंने स्पेसिफाई कर दी, एरर आ रहा है क्योंकि इसको इंपोर्ट करना है, ठीक है। चलो फिर इंपोर्ट कर देते हैं, ये इंपोर्ट हो चुकी है ऊपर। अभी लिंक लिस्ट डॉट, अब देखो सारे वो फीचर्स दिख जाएंगे जो होते हैं, ठीक है। टू एरे कैस्ट, और ऐड करना चाहोगे ऐड वाला भी दिखेगा, ठीक है, ऐड वाले आ गए, रिमूव वाला आ गया, ठीक है, क्लियर करने वाला क्लियर वाला हो जाएगा, गेट करने के लिए गेट मेथड भी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर मैं array link list dot add करूँगा, सेम इसमें वैल्यू स्टोर करवाना चाहूँगा, अगर इंडेक्स दे दिया, इंडेक्स के बाद कोई वैल्यू डालनी है तो वो वैल्यू भी स्टोर करवा सकते हैं। ट्वेंटी, ठीक है, फर्स्ट पोजीशन पे ट्वेंटी हो जाएगा। और अगर मैं बोलूँ link list simple dot add, add में सिंपल मैं वैल्यू डाल रहा हूँ टेन, बस सेव किया। अब इसको एक बार प्रिंट करवा के दिखाता हूँ आपको क्या क्या प्रिंट करके देता है। आउटपुट क्या आया देख सकते हो, कुछ एरर आया है, इंडेक्स वन साइज जीरो। क्यों? क्योंकि सबसे पहली वैल्यू कहाँ पर स्टोर होगी हमेशा जीरो इंडेक्स पे, ऐसे स्टोर नहीं हो सकती फर्स्ट पे, ठीक है। इसके बाद आप कभी भी कहीं भी स्टोर कर सकते हो। जीरो पे किया, अब दोबारा से मैं इसको रन करके दिखाता हूँ आपका आउटपुट, इस बार सही आएगा, ठीक है। ट्वेंटी टेन, क्योंकि ट्वेंटी के बाद टेन किया। अभी मैं अगर वन पोजीशन पे स्टोर करवाना चाहूँ तो मैं अब स्टोर करवा सकता हूँ सेम उसी प्रकार, ठीक है। वन कॉमा अब मैं डाल दूँ यहाँ पर फिफ्टीन, सेव किया, कोड को एग्जीक्यूट, सी ट्वेंटी फिफ्टीन टेन, अभी मेरा वो फर्स्ट पोजीशन पे भी स्टोर हो रहा है, ठीक है। तो हमेशा पहले लिंक लिस्ट बना लेना, इसके बाद अगर आप रिमूव करना चाहते हो तो रिमूव भी कर सकते हो। Okay, linked list dot remove, what's the output, index is ten, size is three. तो समझ गए, रिमूव में क्या जाएगा, इंडेक्स, वैल्यू नहीं जाएगी, क्या जाएगा, इंडेक्स। तो अब सेव करके दोबारा एग्जीक्यूट करते हैं, इस बार हमारा आउटपुट आएगा बेहतरीन सा। सी ट्वेंटी टेन, फर्स्ट पोजीशन पे जो ऐड किया फिफ्टीन, वो रिमूव भी हो गया। डन। अब बात कर लेते हैं हम अपने वेक्टर की, ठीक है। तो लिंक लिस्ट समझ गए, एरे लिस्ट समझ गए। अब अगर आपसे कोई इंटरव्यू में पूछता है डिफरेंस क्या है एरे लिस्ट का और तुम्हारा वेक्टर का, कब एरे लिस्ट यूज करे कब वेक्टर यूज करे, क्योंकि जो एरे लिस्ट है और वेक्टर में बिल्कुल सेम सी चीजें आपको दिखेंगी, और ये वेक्टर आपको सी प्लस प्लस में भी दिखेगा, आपको मैं बता दूं। वेक्टर, वेक्टर और यहाँ पर आप ऐसे वेक्टर बना लोगे सेम, आपको दोबारा इसको क्या करना पड़ेगा, स्पेसिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्पेसिफाई मैं स्ट्रिंग कर दे रहा हूँ इस बार। अब देखोगे अगर मैं यहाँ पर सिर्फ स्ट्रिंग लिख रहा हूँ और वहां पर स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ लेफ्ट साइड, तो काम नहीं चलेगा। राइट साइड में स्पेसिफाई करो या मत करो, बट लेफ्ट साइड में हमेशा स्पेसिफाई करना तुम, ठीक है, जनरलाइज करने के लिए generics पास करना जो भी है। हाँ, अभी क्या है, वेक्टर में कुछ ऐड करना है, ठीक है। तो मेरा वेक्टर तो बन ही चुका है, वेक्टर डॉट ऐड, सेम वही सारे फीचर आपको दिख रहे हैं। दोबारा वही वैल्यूज को मैं स्टोर कर रहा हूँ, इस बार कर रहे हैं हम फाइव वेक्टर। तो इस बार मेरा वेक्टर कैसा था, स्ट्रिंग टाइप का, तो मैंने सारी स्ट्रिंग वैल्यूज को मैंने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। अगर मेरे को वही प्रिंट करना होगा तो दोबारा से क्या करना पड़ेगा, अपने वेक्टर को प्रिंट, ठीक है। ओके, सेव करते हैं, इस बार एग्जीक्यूट करके देखते हैं क्या आउटपुट आता है साथ में। फाइव टेन फिफ्टीन, ये हमारा क्या है, वेक्टर है, ठीक है। वेक्टर कब वेक्टर यूज करना है, कब एरे लिस्ट यूज करना है, दोनों तो काम एक ही कर रहे हैं। आपसे अगर इंटरव्यूअर ये पूछ ले कि ये बताओ मुझे वेक्टर और, चलो एरे लिस्ट और लिंक लिस्ट में डिफरेंस समझ में आ रहा है, बट वेक्टर और एरे लिस्ट में क्या डिफरेंस है। अगर मैंने फालतू में वेक्टर क्यों बनाया है, ठीक है, मैं एरे लिस्ट भी तो यूज कर सकता था, पहला क्वेश्चन ये हो सकता है। दूसरा ये, अच्छा इन दोनों में फास्ट कौन सा है, अब पीछे कहीं ना कहीं ये एरे में ही काम कर रहे होते हैं, अंदर पीछे बैक बैक एंड जो इम्प्लीमेंटेशन हो रही है, बट मुझे उससे लेना देना नहीं है, फास्ट कौन है। तो मैं बोल दूं अगर एरे लिस्ट है, ठीक है, कैसे रीजन, तो एरे लिस्ट हमारी नॉन सिंक्रोनाइज होती है, इसीलिए वो फास्ट होती है। अच्छा उल्टा है, उल्टा है। और जो हमारी वेक्टर है वो सिंक्रोनाइज्ड है, सिंक्रोनाइज्ड है इसलिए स्लो है। मतलब सिंक्रोनाइज्ड का मतलब क्या होता है, यस, सिंक्रोनाइज्ड का मतलब ये होता है थ्रेड सेफ। इसमें क्या होता है कि जैसे मल्टी थ्रेडिंग में बहुत सारे पार्ट्स ना अपना अपना अलग अलग काम कर रहे होते हैं प्रोग्राम के, ठीक है।
मल्टी थ्रेडिंग में एक ही प्रोग्राम को आप तोड़ सकते हो थ्रेड्स के अंदर और डिवाइड, जैसे दस फंक्शन है, दस फंक्शन को एक ही टाइम पे आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है, पैरेलली चल रहे होंगे। नाउ इससे क्या होगा, अगर मैंने किसी वैल्यू को चेंज कर रहा हूं, ठीक है, साथ ही कोई उसी टाइम पे वैल्यू पे इनपुट भी कर रहा है, तो वो दोनों कर पा रहा है। ये हमारा एरे लिस्ट में होता है, तो वो नॉन सिंक्रोनाइज्ड हो गई, ठीक है। और ये थ्रेड सेफ नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है सेम वैल्यू पे मैनिपुलेशन, गेम ऑपरेशंस कुछ हो रहा हो। जो वेक्टर होता है वो ब्लॉक कर देता है, वो एट अ सिंगल टाइम पे एक ही काम करेगा। वो मल्टी थ्रेडिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, मतलब जो तुम करते हो यार, एक साथ ऐप बहुत सारे खोल के रख लेते हो ना एंड्रॉइड के अंदर, same like that multi threading वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। बहुत बड़ा है वो, अभी उसको छोड़ो, बस फंडा इतना है, वेक्टर हमारा स्लो होता है, एरे लिस्ट हमारा फास्ट होता है। जब हमारे को फास्ट एग्जीक्यूशन चाहिए होती है, नॉट थ्रेड सेफ चाहिए होती है, तब हम क्या यूज करते हैं, एरे लिस्ट। तो मेरे को स्लो हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं, बट मेरे को थ्रेड सेफ चाहिए, सिंक्रोनाइज्ड चाहिए डेटा, तो मैं क्या यूज करूंगा, वेक्टर यूज करूंगा, ठीक है। और सारी प्रॉपर्टीज, सारे ऑपरेशंस, एडिशन, सब में देखो, एडिशन और रिमूविंग, अपडेट, सर्चिंग, यही तो होता है। तो ये सब हम इसमें भी कर सकते हैं। अगर मेरे को वेक्टर क्लियर करना हो, पूरा वेक्टर, वेक्टर डॉट क्लियर, बस ऐसे कर दोगे, ये क्लियर कर देगा। अब मैं आपको दोबारा प्रिंट करवाऊंगा, और ये सेम एरे लिस्ट में भी है फंक्शन, ठीक है। दोबारा कंट्रोल ऑल्ट एन करते हैं, control alt N is the shortcut. ये मैंने बहुत सारे शॉर्टकट्स पे एक वीडियो बनाई थी, वो जरूर देखना, ठीक है। तो मेरा वेक्टर क्या, तो मेरा वेक्टर क्या हो गया, पूरा क्लियर। डिलीट भी कर सकते हो, सेम एरे लिस्ट में भी है। ये चीज समझ गए मेरे। बट अब ये वेक्टर सिंक्रोनाइज्ड है, थ्रेड सेफ है, इस वजह से मैं स्टैक में यूज करता हूं, समझ गए। ये थ्रेड सेफ है, सिंक्रोनाइज्ड है, इसलिए जो हमारा स्टैक है वो इसको एक्सटेंड कर रहा होता है। क्योंकि स्टैक क्या होता है, स्टैक बताओ, ठीक है, पता किसी को नहीं, चलो। तो स्टैक ये होता है कि it is based on last in first out. Like जैसे मैं आपको कैसे एग्जांपल दूं, बहुत सिंपल से एग्जांपल है। बॉक्स है, ठीक है, ये आपने अमेज़न पे कुछ ऑर्डर किया, वो बॉक्स आ गया, ठीक है। इसमें आपके बॉक्स के अंदर कुछ बुक्स है, ठीक है, बुक्स रखी हुई है, एक बुक, दो बुक, तीन बुक, चार बुक। मुझे ये बताओ सबसे पहले कौन सी बुक रखी गई होगी डब्बे के अंदर? बोलोगे नीचे वाली। सबसे बाद में कौन सी रखी गई होगी? ऊपर वाली। ये लास्ट में, ये फर्स्ट में। अब अगर मेरे को सबसे पहले कोई बुक बाहर निकालनी हो तो कौन सी बुक बाहर निकालूंगा? जो मेरी लास्ट में अंदर गई है। तो last in, last in first out, last in first out पे बेस्ड होता है हमारा स्टैक लिफो।
लास्ट इन फर्स्ट आउट मतलब जो लास्ट में जाएगा वही पहले बार आएगा, जो आप देख पा रहे हो, लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। अब ये हमको ऑर्डर भी मेंटेन चाहिए, ऑर्डर भी मेंटेन चाहिए। अगर ऑर्डर मेंटेन नहीं होगा तो फिर ये वाला काम नहीं होगा। इसमें तो ऑर्डर हो रहा है ना, उसके बाद मेरे को पता है जो पहले गया उसके बाद दूसरा आना चाहिए, उसके बाद तीसरा आना चाहिए, उसके बाद लास्ट आना चाहिए। इसीलिए ये हमारी लिस्ट की कैटेगरी में आ गया। दूसरा, मेरे को अगर मैं परफॉर्म कर रहा हूं तो मेरे को यही वैल्यू बाहर आनी चाहिए। मल्टी थ्रेडिंग वाला क्या कॉन्सेप्ट हिला देगा इसको, ठीक है। कभी ये बाहर जा रही है, कहीं वो बाहर जा रही है, मैं वो नहीं चाहता हूँ। मैं इसको सेफ करना चाहता हूँ कि जो सबसे आखिरी में गया वही बाहर आए बस, और एक बार में वही ऑपरेशन परफॉर्म हो। पुश, पॉप और पीक, ये तीन ऑपरेशंस होते हैं स्टैक के अंदर, पुश, पॉप और पीक, ठीक है। स्टैक क्लास बना लेते हैं, ठीक है। तो अभी इसमें जैसे अब देखो, मैं आपको एक गेम जो समझाने वाला था वो क्या थी कि हम कैसे लिस्ट का, ठीक है, मैंने बोला था हमेशा ऑब्जेक्ट बनाओ तो क्लास का ही बनाओ, इंटरफेस का मत बनाओ। क्यों? देखो, अगर जैसे मैं यहाँ बना रहा हूँ स्टैक, ठीक है, ठीक है, स्टैक, और इसमें इंटीजर वैल्यू को पहले ही मैंने स्पेसिफिक कर नाउ। अब स्टैक, स्टैक में क्या सारे पुश, पॉप, पीक, ये सारे ऑप्शन ऑप्शंस आ गए, ठीक है। सी प्लस प्लस में ये पीक पोल हो जाता है, जो टॉप हो जाता है, ठीक, टॉप भी बोल देते हैं, ओके। तो टॉप होता है वहां पर, और यहाँ पर क्या है, पीक। पीक वही ग्राफ, ग्राफ जब सबसे ऊपर जा रहा है तो सबसे ऊंचे वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं, पीक पॉइंट, ठीक है। माउंटेन का पीक पॉइंट है, सबसे ऊंचाई, सेम। तो सबसे ऊपर वाले पॉइंट को क्या बोला जाता है, पीक, ओके। डिलीट करने के लिए पॉप और वैल्यू ऐड करने के लिए पुश, ठीक है। लेकिन क्या ये लिस्ट की प्रॉपर्टीज को भी इनहेरिट कर रहा है? क्योंकि ये वेक्टर के एक्सटेंड ही तो कर रहा है, वेक्टर किसको इनहेरिट कर रहा है, लिस्ट को इंप्लीमेंट कर रहा है, सॉरी। तो वेक्टर लिस्ट को इंप्लीमेंट कर रहा है तो उसकी प्रॉपर्टीज भी तो दिखेंगी। तो देखो ऐड वाला दिख रहा है, ऐड ऑल दिख रहा है, ऐड एलिमेंट दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है, क्लोन दिख रहा है, सब कुछ है, साइज वाइज सब है, ओके। बट स्टैक का बिहेवियर क्या है, इंडेक्स किस पे वो कर सकते हैं ऐड, वो भी दिखेगा। स्टैक डॉट ऐड करूंगा तो ऐड इंडेक्स पे भी कर सकते हैं, ठीक है। बट मैं नहीं चाहता हूँ, मैं तो भाई स्टैक के जो स्टैक का नेचर है वो क्या है, लास्ट इन फर्स्ट आउट, जो लास्ट में ऐड होता हुआ जाएगा और वही बाहर आएगा रिमूव करते टाइम। तो stack dot push, stack dot push करेंगे। ये टेन में तीन बार रिपीट दो बार कर रहा हूँ, ठीक है। ऑर्डर्ड कलेक्शन है और ये रिपीट वैल्यू भी लिस्ट क्या करता है, होल्ड करता है। तो देखो ये रिपीट भी करेगा, कंट्रोल ऑल्ट एन। देखो अच्छा हमने इसको क्या करा है, प्रिंट तो नहीं करवाया है, ठीक है, प्रिंट करवा लेते हैं एक बार। सी स्टैक में क्या आ गई, टेन टेन ट्वेंटी, तो हमारी रिपीट वैल्यू स्टोर हो रही है क्योंकि लिस्ट हमारा ऑर्डर्ड कलेक्शन और डुप्लीकेट वैल्यूज को भी स्टोर करता है, और सेट हमारा यूनिक वैल्यू करता है, आगे पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। अच्छा ये काम हमारा हो गया। अभी मेरे को पीक करना हो, पॉप करना हो, वो कैसे, देखो मैं करूं यहां पर।
स्टैक डॉट पीक, अब मैं पीक चेक कर रहा हूँ, पीक वही सबसे लास्ट में या सबसे टॉप पे कौन सी वैल्यू है, तो सबसे टॉप पे कौन सी वैल्यू है सबको पता है, ठीक है, कौन सी है, ट्वेंटी। देखो ट्वेंटी आई क्या, ठीक है, लिस्ट के बाद मैंने प्रिंट करी है ट्वेंटी। अगर मैं रिमूव कर दूं तो क्या होगा, देखो स्टैक डॉट पॉप, सेव करा। अब इसको जरा कोड को एग्जीक्यूट करके देखते हैं। ओके, एरर देगा अभी तो यार ये, सेव और एग्जीक्यूट। हम्म, क्या आया इस बार, पीक हमारा टेन, ट्वेंटी हमारा डिलीट हो गया। कैसे डिलीट हो गया, पॉप। पॉप का मतलब वो टॉप वाले को डिलीट कर देगा, ठीक है। और यस, अगर ये लिस्ट में होता तो कैसे होता, देखो लिस्ट सेव कर दूंगा मैं, देखो इन सभी में क्या एरर आ गए, सब रेड मार्क कर रहे हैं, क्योंकि लिस्ट के पास पुश पॉप पीक जैसा कुछ है ही नहीं, वो सब हमारा स्टैक क्लास के अंदर है। इसलिए मैंने कहा था शुरू में, हमेशा ऑब्जेक्ट किसका बनाना, जिस क्लास को बनाना चाह रहे हो, जिस क्लास को यूज करना चाह रहे हो। अगर स्टैक कलेक्शन को यूज करना चाह रहे हो तो स्टैक का ही ऑब्जेक्ट बनाओ, लिस्ट का नहीं। एरे लिस्ट चाह रहे हो तो एरे लिस्ट का बनाओ, लिंक लिस्ट चाह रहे हो तो लिंक लिस्ट का बनाओ, क्योंकि लिस्ट के पास कुछ मेथड की डिक्लेरेशन तो है बट उसमें पुश पॉप पीक नहीं है। ओके, और स्टैक डायरेक्टली भी नहीं करता, ये भी प्रूफ हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज थी, इसलिए मेरे को यहाँ बतानी थी और मैंने अटका रखा था काम। और ये कुछ यूट्यूबर भैया दीदी ने पढ़ा दिया है, ठीक है, कि स्टैक डायरेक्टली लिस्ट पे जा रहा है, बट ऐसा कुछ नहीं है। You can see that. Okay, now अभी हम क्या पढ़ेंगे, ओके, अब हमारा नेक्स्ट आता है क्यू। इट्स, ये क्यू नहीं है, ये क्यू है। नाउ क्यू एक और तरीके का हमारा क्या है ना, ये भी कलेक्शन होती है, इसमें भी वैल्यूज हमारी कलेक्ट हो रखी होती हैं, सेट भी होता है। तो पहले सेट पढ़ लेते हैं फिर क्यू पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि अभी लिस्ट पढ़ी है ना, तो लिस्ट में हमने क्या पढ़ा, वो ऑर्डर्ड में है, और यहाँ पर हमारा ऑर्डर्ड भी मेंटेन नहीं रहेगा। It is unordered collection and does not allow duplicate value, it only stores unique values. Mathematics में पढ़ा था हमने, ठीक है, क्लास इलेवेंथ में, ठीक है, सेट्स वहां पर क्या था, यूनिक वैल्यू स्टोर हो रही थी। सेम वही मैथमेटिक्स वाला कॉन्सेप्ट है इस सेट में, ठीक है। इस सेट के अंदर हमारे को दो क्लास दिखेंगे, हैश सेट और लिंक्ड सेट। हैश सेट पीछे हैशिंग, देखो हैश सेट दो, दो कॉन्सेप्ट को मिला के बना है, हैश और सेट, तो यूनिक वैल्यू भी स्टोर करेगा, पीछे हमारा हैशिंग चल रही है जो इसको फास्ट करती है, ठीक है, फास्ट। ओके, तो उसमें क्या है, हैश कोड में वैल्यूज कहीं ना कहीं स्टोर हो रही होती हैं, फिर वो सेट में भी होती हैं, वो यूनिक कोड होता है, ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट होता है। अभी उसको पढ़ेंगे, पूरा बनाएंगे, ठीक है। ये हैश सेट हमारी क्लास होती है। लिंक्ड हैश सेट में क्या होता है, तीनों कॉन्सेप्ट जोड़ लो, लिंक्ड लिस्ट, हैश और सेट। इसमें क्या है कि भाई जो हमारी अनऑर्डर्ड, अगर मेरे को एक्चुअली में सेट को बनाना होगा तो बाय डिफॉल्ट मैं हैश सेट बनाऊंगा, क्योंकि सेट का मैं ऑब्जेक्ट नहीं बना सकता, इंटरफेस है वो तो, तो मुझे ऑब्जेक्ट बनाना है तो हैश सेट बनाऊंगा। बट अगर मेरे को मान के चलो यूनिक वैल्यू चाहिए बट मेरे को ऑर्डर्ड में चाहिए, नो, मुझे यूनिक वैल्यू चाहिए बट ऑर्डर्ड में चाहिए, तो मैं कैसे करूंगा? तो उसके लिए एक और है लिंक्ड हैश सेट। इसमें क्या लिंक्ड लिस्ट की प्रॉपर्टी जुड़ गई, यानी कि लिस्ट की जुड़ गई, हैश सेट की भी जुड़ गई, ठीक है, भी देखेंगे बिल्कुल। फिर आ गया तीसरा आता है हमारा ट्री सेट। ट्री सेट क्या होता है? ट्री सेट, अब इसमें भी दो नाम, दो नाम है तो दो नामों के दो विचार जुड़ रहे होंगे, ठीक है। दो नाम है यानी कि दो लोग हैं, उन दोनों लोगों का काम है, तो उन दोनों का काम क्या है, एक ट्री है एक सेट है, ठीक है। ये सॉर्टेड है, यानी कि अब इस सेट के अंदर वैल्यूज हमारी इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगी होंगी, ठीक है, वो देखना, क्योंकि ये सॉर्टेड सेट के क्या कर रहा है, इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रहा है। सॉर्टेड सेट किसको कर रहा है, सेट के इंटरफेस को, ठीक है। तो ये तीन थे हमारे। अब इन तीनों को एक बार ना इंप्लीमेंट करके देखते हैं, तब थोड़ा मजा आएगा। ये हमारा क्या बन गया, एक सेट का ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है, हैश सेट से। अब देखो सेट डॉट मैं ऐड कर रहा हूँ कोई भी रैंडम वैल्यूज, देखो मैंने सबसे पहले किया टेन, ठीक है, सेट डॉट ऐड किया मैंने इस बार फाइव, और set dot add sixteen, set dot add two. तो अभी मैंने ये सेट में कुछ वैल्यूज क्या करी हैं, ऐड करी है। और अभी तक जो हम पढ़ते हुए आ रहे थे वो क्या पढ़ते हुए आ रहे थे, अगर मैं कोई वैल्यू को स्टोर कर रहा था लिस्ट के थ्रू, ठीक है, तो मेरे को पता था टेन के बाद अगर मैंने ट्वेंटी स्टोर किया तो ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी के बाद थर्टी किया तो थर्टी आएगा, और उसी ऑर्डर में प्रिंट हो रहा था क्योंकि अभी तक हमने लिस्ट पढ़ी है, है ना। स्टैक भी पढ़ा तो स्टैक में वो ला, लास्ट इन फर्स्ट आउट वाला कॉन्सेप्ट जुड़ गया, तो वो लीफो, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टी वहाँ बाउंड हो गई, बट वो भी लिस्ट को इनहेरिट कर रहा था, ओके। बट यहाँ पर क्या है कॉन्सेप्ट बिल्कुल हिल जाएगा, ओके। एंड इसमें देखो एक और चीज़, मैंने ये क्या किया, टेन को दोबारा से क्या कर रहा हूँ, ऐड करने की कोशिश, ठीक है, ये टेन के बजाय चलो टू को, टू को दो बार ऐड किया। अब देखते हैं, और यूनिक वैल्यू, ठीक है, पिछली बार क्या हो रहा था, अगर मैंने टेन स्टोर किया तो दो बार टेन भी स्टोर हो रहा था, हो रहा था कि नहीं हो रहा था। इस बार देखते हैं कि हमारा सेट क्या कमाल करता है। देखो बिल्कुल जो पड़ा है वही है, ठीक है, इसको रन करते हैं एक बार। अरे यार एक बार नीचे लिख देते वैसे कोई दिक्कत नहीं है। Sixteen two five ten. Now आप लोगों का ऑर्डर क्या था इस बार, देखो हमने इस बार क्या ऐड किया था। सबसे पहले हमने मान के चलो एक कोई सेट बनाया, ठीक है, तो इस बार हमने सबसे पहले कैसे ऐड की वैल्यूज एक बनाया ten five sixteen two two.
वेयर इज टू, पता नहीं। आखिरी में क्या हो रहा है हमारा सिक्सटीन टू फाइव टेन, कोई ऑर्डर है क्या? हमने तो इस ऑर्डर में किया था टेन फाइव सिक्सटीन टू टू, अगर टू भी ना होता तो आपकी दो वैल्यूज, अगर टू भी ना होता, यूनिक था, ठीक है, एक टू ना होता तो टेन फाइव सिक्सटीन टू में ऑर्डर में आता, सिक्सटीन टू फाइव टेन में तो नहीं आता। तो इससे दो चीज तुम्हारी क्लियर हो गई। पहला, इसका कोई ऑर्डर नहीं है, कोई ईमान धर्म नहीं है, ठीक है। दूसरा, ये यूनिक वैल्यू लेगा, डुप्लीकेट वैल्यू नहीं लेगा। बोलेगा अबे क्या कर रहा है, बार बार एक ही आदमी का नंबर सेव करे जा रहा है, समझ रहे हो? ये हम ऐसा ही, हाँ, अगर ये कहीं हमारे को यूज़ करना है कॉन्टैक्ट लिस्ट में किसी एक आदमी का अगर नंबर मैं बार बार सेव करे जा रहा हूँ, वहाँ पर सेट डेटा स्ट्रक्चर को यूज़ कर सकता हूँ, समझे? या कोई लिस्ट बना रहा हूँ, किसी बच्चे की बना रहा हूँ, ठीक है, तो टीचर को दिया है वो सॉफ्टवेयर, तो उस सॉफ्टवेयर को मैं पीछे हम एक सेट ले सकते ताकि वो सेम बच्चे का रोल नंबर दोबारा टाइप करके सेम वैल्यू रिपीट ना करे। अगर वो कर दे तो एक ही रहे, है ना, एक ही बच्चा, वरना कंफ्यूजन हो जाएगी, दो रिजल्ट बन जाएंगे उसके। ओके, अच्छा, इसको अगर मैं दोबारा एग्जीक्यूट करता तो क्या आउटपुट बदल सकता? शायद बदल सकता, मुझे लग रहा है, बट नॉट कंफर्म। देखते हैं, सिक्सटीन टू फाइव टेन, ठीक है, वही है। तो बहुत बार करूंगा तो शायद हो जाएगा, और कोई वैल्यू स्टोर कर दूंगा तभी हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर कर दिया ट्वेंटी, अब डेफिनेटली ऑर्डर चेंज हो जाएगा, देखें, देखोगे आप। तो अब इसको ज़रा एग्जीक्यूट दोबारा करते हैं और इस बार देखते हैं सिक्सटीन फाइव टू टेन जो भी था। अब देखो सिक्सटीन टू फाइव, सॉरी टू के बाद ट्वेंटी, फिर फाइव टेन हो गया, तो बीच में क्या आ गया मेरा, ट्वेंटी आ गया। ओके, ये ऑर्डर ऐसे चेंज हो सकता है, तो इसका कोई ईमान धर्म है नहीं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि हमारा, जैसे अगर मैं पहले टेन स्टोर किया, उसके बाद अगर मैंने फाइव स्टोर किया है तो फाइव स्टोर हुआ हो, नहीं हो सकता, क्योंकि पीछे हो रहा है ये हैश सेट, एक हैशिंग वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है, हैश कोड में, ताकि ये स्पीड थोड़ा देने वाला हिसाब है इसको, ठीक है। तो हैशिंग चल रही होती है जहाँ भी होती है, तो ये अलग से एक पूरा हैशिंग पढ़ेंगे डेटा स्ट्रक्चर में, तब मैं पढ़ाऊंगा। ओके, तो इस कॉन्सेप्ट की वजह से हमारे क्या ऑर्डर मिसमैच हो जाता है इसका, सेट का। ओके, ये हो गया हमारा, ऐसे हमारा क्या बनता है, सेट बनता है। अगर आपको क्या करना पड़ा, linked set, linked hash set, तो इसमें देखोगे, इसमें तो पता ही है हमारे को लिंक्ड हैश। अच्छा, मैंने हमेशा बताया, हमेशा उसी को बनाओ, है ना, मोस्टली तो हमारा चल जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, इंटरफेस को ले लोगे, बट कुछ जगह नहीं चलता है जो आप देख चुके हो। अब देखना इंटीजर, और यहाँ पर हम कर रहे हैं एल एल सेट ले ले रहे हैं, ठीक है, L L set equal to new लिंक्ड हैश सेट। अब एल एल सेट में वैल्यू स्टोर करवाऊंगा इस बार, देखना डॉट ऐड, इस बार अपने लिंक्ड हैश सेट के अंदर फाइव टू टू टेन किया है, ठीक है। कोई अब देखना है यही ऑर्डर रहता है, यूनिक वैल्यू होती है, क्या होता है क्या नहीं, अब वो तो हमारे को क्या प्रिंट करने पे पता चलेगा, तो फटाफट से प्रिंट कर देते हैं। लिस्ट, सॉरी एल एल था ना ये तो हमारा, एल एल एस सेट। ओ एक गड़बड़ कर दी, फाइव टू टू टेन आ ही नहीं सकता, यहाँ गड़बड़ कर दी, लिंक्ड लिस्ट कर दिया, जबकि लिंक्ड हैश सेट था हमारा। तो ये क्यों यार, थोड़ी छोटी छोटी चीज़ें तुम भी देखा करो। और लिंक नहीं, हम तो वहाँ लिंक लिस्ट का क्यों बनाएंगे, हैश सेट का बनाएंगे। तो मेरे को भरोसा है मेरे कॉन्सेप्ट पे, ठीक है, इसलिए मुझे पता है कि कहाँ गड़बड़ करी है। अब दोबारा करते हैं, ठीक है, क्योंकि वो हो ही नहीं सकता। एक तो होता है ना स्क्रीन कहाँ कहाँ देखूँ ये पता नहीं चलता है कि गड़बड़ कहाँ है। ओके, एक तो पता है क्या है कि यार जब पढ़ाते हैं ना तो दिखता नहीं है, उतना ही दिखता है स्क्रीन पे जितना अवेलेबल है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी हमारी प्रॉब्लम है, इसको हम सॉल्व करेंगे बहुत जल्दी। फाइव टू टेन ये मुझे पता था, ठीक है। इस बार देखो ऑर्डर वही सेम रहा, फाइव टू टू टेन किया मैंने तो ऑर्डर चेंज नहीं हुआ, तो इसने लिंक्ड लिस्ट वाला कॉन्सेप्ट जोड़ लिया जिसमें ऑर्डर्ड कलेक्शन होती है। ये दूसरा सेट है, तो सेट अपना बिहेवियर कैसे छोड़ देगा, कभी बिच्छू डंक मारना छोड़ सकता है? नहीं छोड़ सकता, है ना। स्टोरी सुनी होगी वो वाली कि साधु बोलता है कि बार बार गुरुजी से पूछा जाता है, और जब वो आपको बार बार काट रहा था बिच्छू, तो आपने आपको उसको पानी से बाहर क्यों निकाला, मर जाने देते। तो उसका कहा था कि उसका स्वभाव है काटना, मेरा स्वभाव है बचाना, ठीक है। वो अपना अपना काम कर रहे थे, तुम अपना काम कर रहे हो, हम पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हो, बाकी सपोर्ट नहीं दिखा रहे हो, शेयर करो, ठीक है। और हाँ तो देख लो फाइव टू टेन आ गया हमारी वैल्यूज, पता थी यार मेरे को, ठीक है। अच्छा बाकी तो सारी तुम्हारे को चीज़ें पता हैं, क्या क्या पता है ये बता दो। इस सब में जो मिल जाता है क्या मिल जाएंगे, जो भी सारे फंक्शंस हैं सब कुछ मेथड वो आपको इसके अंदर दिख जाएंगे। एल एल सेट डॉट, इसके अंदर बहुत सारे मेथड हैं, ठीक है, पढ़ लेना। Add, add all, clear, clone, वही यार अगर हमने ऐड किया तो रिमूव भी हो सकता है, ठीक है, रिमूव भी कर, करने को दे सकता है, तो वो सारी चीज़ें हैं। कंटेंस, ठीक है, कंटेंस ऑल, पूरी एक हमने कोई वैल्यू डाली है सेट में, चेक करना चाहते हैं कि अगर मान लो किसी की फ्रीक्वेंसी चेक, चेक कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको में देख रहे हैं हम कि बार बार अच्छा उसके अंदर है तो कंटेंस, हमने एक लिस्ट बना रखा है, एक एरे हमारा वन टू टू, उसमें बहुत सारी वैल्यूज़ पड़ी हुई हैं, एक साइड में हमने यूनिक वैल्यू स्टोर कर ली। अब हम क्या कर सकते हैं, आराम से कंपेयर कर सकते हैं, उसमें चेक कर लें it contains, okay count plus plus, it contains count plus plus, और फिर से उसमें वैल्यू भी बढ़ा सकते हैं। ये क्वेश्चंस हैं डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम्स के, वहाँ पर यूज़ बहुत होता है, तब तुम्हारे को सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अब ये बुलियन वैल्यू रिटर्न करेगा, जैसे मैं कंटेंस लगा रहा हूँ, इसके अंदर मैं वैल्यू डाल दूँ लाइक यही है टू, ठीक है, तो अब इसके अंदर ये टू प्रेजेंट है कि नहीं ये मेरे को रिटर्न में मिल जाएगा, तो इसको मैं आराम से बुलियन में स्टोर कर सकता हूँ, ठीक है, प्रेजेंट और नॉट, ओके।
plus B L save किया, रन करते हैं, देखते हैं। सी टू इज प्रेजेंट और नॉट ट्रू, क्योंकि टू प्रेजेंट है हमारे सेट के अंदर। ओके, और क्या कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, वो यार तुम थोड़ा सा करना, ठीक है। देखो ये सारे मेथड हैं, अब मैं कैसे बताऊं तुम्हारे को। डॉट साइज भी चेक कर सकते हो आप, ठीक है, क्लियर है, पूरी लिस्ट को क्लियर कर सकते हो, और इक्वल्स चेक कर सकते हो, पूरी लिस्ट खाली है कि नहीं ये भी चेक कर सकते हो। हम्म, अब बात कर लेते हैं हम अपने ट्री सेट की। ओके, ट्री सेट, तो इसमें दोनों नेचर दिख रहे हैं आपको, ट्री और सेट। इस बार हम बनाएंगे ट्री सेट का ऑब्जेक्ट, और मैंने बताया था जैसा कि इस बार सेट का नहीं बना सकते क्योंकि हमें पता है ट्री सेट किसको इंप्लीमेंट कर रहा है, सॉर्टेड सेट को, ना कि सेट को। सेट को इनडायरेक्टली कर रहा है, है ना, तो फिर से वो वाली गड़बड़ हो जाएगी, इसलिए ठीक है ये चीज़ ध्यान रखो। जब जो भी बना रहे हो ना बस उसी को पहले बनाओ, उसी को ऑब्जेक्ट बनाओ। ट्री सेट, क्या मैं इंटीजर वैल्यू रखना चाहता हूँ, ठीक है यही करेंगे हम। अब ट्री सेट को करना पड़ेगा इंपोर्ट, ठीक है चलो भाई कंट्रोल पीरियड। ओके, अभी ट्री सेट में सारी वैल्यू सॉर्टेड में मिलेंगी, यूनिक मिलेगी, ठीक है, ऑर्डर चेंज हो जाएगा। देखना चाहोगे तो इस प्रकार हमने कुछ वैल्यूज को ऐड कर लिया है, 25, 10, 12, 6, ठीक है। अब एक और कॉपी रखेंगे, दोबारा से हमने एक 6 कर रखा है, ठीक है। तो अब हमें देखना है यूनिक वैल्यू कर रहा हो और ये हमारा एक कोई ऑर्डर मेंटेन कर रहा हो, बट ऑर्डर कौन सा, सॉर्टेड में हो। देखते हैं। तो आपने क्या करना है, इस बार प्रिंट करना है सिंपल, और देखेंगे हम। तो चलो फिर प्रिंट करके देखते हैं एक बार कि क्या देता है आउटपुट, वो ज़रूरी है। फिर इसको रन करते हैं और आउटपुट का वेट, यस, तो क्या मिला हमारे को, 5 6 10 12 20। यस, 5 6 10 12 20। हमने दो बार 6 को स्टोर किया है कि नहीं किया, देख सकते हो। बट उसने कितने बार किया है स्टोर, 12 को एक ही बार स्टोर किया है, राइट, 6 को सॉरी एक ही बार 6 को स्टोर किया है। 12 10 5 कोई ऑर्डर नहीं था, अगर इसके हिसाब से चलते तो 20 5 10 12 और 6 आता। बट ये पीछे बाइनरी सर्च ट्री को, ठीक है, पीछे बाइनरी सर्च ट्री को यूज कर रहा है, उसके थ्रू इंप्लीमेंट कर रहा है ट्री, ठीक है। तो ट्री का हो गया हमारा सॉर्टेड, और यूनिक वैल्यू है क्योंकि सेट का भी नेचर है, तो सेट का नेचर भी दिख रहा है हमारे को। अगर सेट का नेचर ना होता तो यहाँ पर आउटपुट एक और होता 6, अगर सिर्फ हमारा ट्री होता तो, तो वो तो नहीं है ना, 25 10 12 60 6 तो नहीं है, अच्छा वो भी नहीं है, तो सेट वाला भी हिसाब है यहाँ पर। तो हमारी सारी वैल्यूज क्या है, यूनिक है, 5 6 10 12 20, सब असेंडिंग ऑर्डर में लगी हुई है।
क्लियर है? डन। यहां तक किसी को कोई भी कंफ्यूजन हो, कुछ भी हो, तो अभी भी कमेंट कर सकता है। तो अभी हमने क्या क्या पढ़ लिया है, सच सच बताओ। लिस्ट पढ़ लिया, सेट पढ़ लिया, अब क्या रह गया? क्यू। यहां पर क्या है, जो डेटा होता है ना उसकी प्रायोरिटी, उसकी प्रायोरिटी अगर सेट की जाए, जैसे हमारे सॉर्टेड सेट के अंदर था, ठीक है, सॉर्टेड सेट के अंदर क्या था कि जो हमारी वो असेंडिंग ऑर्डर में लग जा रही थी, सेम कोई ना कोई प्रायोरिटी सेट करनी हो किसी वैल्यू की, तो वहां पर आता है हमारा queue data structure. It is based on FIFO, first in first out. First in first out कैसे होता है?